नमस्कार स्वागत आपका न्यूस वर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारूल जागी एक नज़र डालेंगे उत्राखंड की खास खबरों पर उत्राखंड महाकुम में ट्रैफिक प्यवसाओं का ख्याल रखते हुए आज से 15 अपरेल तक नए नियम ट्रैफिक के लागू कर दिये गए हैं खुमबक के दक्षनावती हैं उनके लिए अधिक व्यवस्ता बनाने की परपस से डाइवर्जन करवाई किया गया है इसमें जो प्रमुकता से जो मार्गों हर्दवार से होकर गुजरते हैं उन्हीं मार्गों पर हम लोंने डाइवर्जन का प्रक्रिया अपनाया हुआ हु अकबार के मादम से भी पुलिस भी बगत जारी की जा रही है सुषना उसकी सम्मंदित वेक्ते तक पहुच जाएगी ऐसा हम लोग उसका प्रिक्षा कर रहे हैं साथ में सभी वाटसाप ग्रुप्स के मादम से और मेडिया के प्रतिन दियों को भी उसकी सुषना अबा के मा कई अखारे अपने करमवार से हरकी पौड़ी भ्रमकुन पहुचे और शाही स्नान पकर पापो का नाशकर साथ ही अनंत गुनाफपल की प्राप्ति की इसी करम में अखारो द्वारा भवे और देवे जुलूस रुपी जमात निकाली गई जोरान लाखों की संख्या में पाना हुए थे जहां पहुचकर खारो के सभी सन्यासियों ने गंगा इस्नान किया आज सोवती अमावस के दिन वरिशिकेश के प्रसेत रवेनी घाट पर लोगों ने इस्नान किया लेकिन कोरोना की गाडलाइन के नुसार आज के दिन जितनी भीर खोनी चाहिए ते उतनी नहीं दिकी इसका साफ एक ही कारण है कोरोना का डर लोगों में साफ देखने को मिल रहा है प्रसाशन ने सभी तैयारियां अच्छे ढंक से की और जगा जगा पुलेस के चरवान भी तैनात किये हुए हैं प्रसाशन के द्वारा कोविड की जाच में के केंद्र भी बनाए ह हुए हैं जहापक कोरोना का टेस्ट भी किया जा रहा है और अगर किसी को भी किसी विमारी की बचा से कोई दिक्कत होती है तो उसका भी उनका इलाज महीं घाट पर करने का पूरा इंतिजाम किया गया है त्रिवेनी घाट पर देव डोलियों का इस्तान भी हुआ राज रा काने के बाब माताकल सेच चैत्र नवरात्रों के लिए मंद्रों में विराजमान हो जाएंगी यहां बहुत बढ़िया लग रहा है क्रोना की वैसे थोड़ी सकती जादा है जिस वैसे बीड़बार कम है और बाकी इंतियाम प्रशाशन के बहुत अच्छे हैं और सब अपना नियम का पालन कर रहे है और अच्छा है सकती है चवर उसकी निशानी है इस उपलक्ष में आज कलश यात्रा निकाली गई कलश यात्रा में नगर निगम की मेर भी शामेल हुई उन्होंने भी कलश सर पर रखकर यात्रा की पौडी जुले में जंगलों में लगी आग की घटनाय थमने का नाम नहीं ले रही हैं यहां जुले के नैनी डांडा ब्लॉक में तीन मवेशी आग की चपेट में आकर जलका खाको गए जिससे इनकी दर्दनाक मौत पल भर में हो गई जबकि अन्य तीन मवेशीयों को किसी तरह से आग की लप्टों से बचा लिया गया इस घटना में मवेशीयों के मालक निराश है उन्होंने बताया कि जंगलों में लगी आग सडक से होकर मानवी वस्तियों की तरह अब पहुंच गई है जिससे किसी पर भी किसी तरह से काबू पाया गया है लेकिन विक्राल रूप वाली आग ने उनके मवेशीयों नहीं बच पाए हैं वहीं मवेशीयों के मालक और ग्रामिनों ने वन विभाग से अपील की है कि जंगलों में जो आग की घटनाय लगातार बढ़ रही हैं समाजिक व्यक्तियों पर पहनी नजर रखी जाए ये आग की घटनाय होती हैं कहीं पर घटना होती है तो उसके बाद जो काफी देर बाद पता चलता है जब तक आदमी वहां तक पहुंचता है तो यदि किसी ने खुरापात की लगाई है तो वो पकड़ में नहीं आ पाता है फिर भी बन भाग लगाता कोशिस करता है कि जो है बन दिम के अतहर की जाएगी जो हल दुआनी के मंगल पड़ा पुलिस ने एक स्मैक तसकर को गिरफतार किया है जिसके कबजे से 55 ग्राम स्मैक भी बरामत की गई है बता दे है पकड़ी गई स्मैक की कीमत 5 लाक रुपे से ज्यादा बताई जा रही है पकड़ा गया आरोपी उद्दम सिंग नगर के किच्छा का रहने वाला है तसकरी में स्माल की गई बाइक भी पुलिस ने बरामत की है सीओ प्रमोज शाह ने बताया कि च्रेकिंग अभ्यान के दौरान मंगल पड़ा पुलिस ने देर रात एक यूवक को रामलीला ग्राउंट के पास से आरोपी की जब तलाश ली गई तो उसके कबजे से 55 ग्राम स्मैक भी बरामत हुई है यूवक ने अपना नाम हारुन बताया चोद्दम सिंग नगर का रहने वाला है उसने बताया कि वो स्मैक को उतरप्रदेश से लाकर हलदुआनी में सप्लाइ करता था बताय जा रहा है क आरोपी पिछले काफी दिनों से पुलिस को तलाश ती उसकी आरोपी के खिलाफ एंडी पीए सेक्ट के तहत मामलत दर्श का कारवाई की जा रही है गंगा इसनान कुम्बक का और सोमवती हमावस्य होने के साथ करोना के चलते साफधानिया बरतने को लेका उपजिलादिका पिछारी ने उनको मास्क दिये उन्होंने कोवर्ट जांच के लिए टीम के कारे को देख और ज्यादा जांच करने को बोला बता दे रिशिकेश के सभी साफधिले के सर पर जैसे बस स्टैंट, रिल्वेस्टेशन और त्रिवेनी घाट जैसी जगाओ पर कोरोना की टेस्ट में लगी भीशना के पीछे शीतकाल बहुत कम हुई बारिश भी एक बड़ी वज़ा है, मौसम विभाग के वग्यानेक रोहित थप्याल ने बताया कि विशेशकर इस साल जनवरी में से मार्श महीने तक सामाने से कम बारिश हुई है, फरवरी मार्श में सरवादे कम बारि केंद सरकार की और से भी सयोग दिया जा रहा है, वहीं राजे सरकार की और से भी जंगलों में लगी आग को रोकने के लिए भारी सुरक्षा बल को लगाया गया है हलदवानी की मंडी चौकी पुलिस ने वंजीव तसकरी के मामले में बाड़ी कारवाई की है, पुलिस ने शे तसकरों को गिरफतार किया है, जिनके कबजे से दुल्ला प्रजाती का जीवित पैंगुलेन बरामत हुआ है, पकड़े गए पाश तसकर उद्दम सिंग नगर क जबकि एक मुरादबाद करहने वाला है, पुलिस ने तसकरी में इस्तमाल की जा रही एक स्विफ डिजायर कार भी बरामत की है, सीओ प्रमोश शाह ने बताया कि मुख्बीर की सूश्रा पर मंडी चौकी पुलिस ने गोरा पड़ाव से सड़क पघिराबंदी की, जब कार की तलाशी ली गई, उसमें दुल्ला प्रजाती का पैंगोलेन जीव रखा हुआ था, पूश्ताच में आरोपियों ने बताया कि पैंगोलेन को ओदम सिंग नगर के धोरा डाम से पकड़ कर लाया गया था, दुल्ला प्रजाती के पैंगोलेन की अंतरराष्ट्य बाजार म अभिराशर सिंग का कहना है कि आरोपियों के खिलाब वंजी वादिनियम के तहट मुकदमा दर्शकर का एरवाई की जा रही है और बरामत पैंगोलेन को जंगल में छोड़ा जाएगा पंत नगर सिटकुल के सेक्टर साथ में दुरगा फाइबर में अग्यात कारणों के शलते भीशोनाग लगई जिससे आजपास के शित्र में हरकम मच गया मौके पर पहुंची अगनी शमन विभाग की गारिया आग बुझाने का उन्होंने प्रयास किया लेकिन कई घंटों बाद भी आग पर काबू नहीं पाया गया जानकारी के मताब एक दुर्गा फाइबर में दोपैर करीब देर बजे उपनी मंजिल में अचानक धुआ उठने लगा तुहां उठते देख जब तक करमचारी कुछ समझ पाते अचानक आग बढ़ गई मौके पर CFO अगनी शबन की तीन गाड़ियां सहीद पहुँचे करीब चाग घंटे बाद भी आग पर अब तक काबू नहीं पाया जासका आग लगने से करोड उर्पे का नुकसान की आशनका जताई जा रही है हालकि इस से पहले भी करीब जेर भाईने पहले दुर्गा फाइबर की पहले वाली प्लांट में अग्यात कार्णों के चलते आग लग गई थी उत्राखंड की खबरों में बस इतना ही लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें न्यूस वोल इंडिया